नमस्ते दोस्तों मित्रों शरीर को स्वस्त रहने के लिए एक्ससाइल बहुत जरूरी है तो एकुप्रेसर के साथ में अगर आप योगासन करेंगे और खान पान सुधार लेंगे तो बिना दवा के आपके सवी रोग ठीक हो जाएंगे जैसे घुटने का दर्द है, सरवाई कल है, सिलिक डिस्क है, नाप नले हैं, स्याइट का है, माईग्रेन हैं, कबज है, बवासीर है यानि सभी रोग योगासन से, एकुप्रेसर से और खान पान से ठीक हो जाते हैं तो दोस्तों, आज मैं आपको धन राशन के बारे में बताने जा रहा हूं हमारा शरीर धनस के आकार का हो जाता है, और धन राशन से नाप नले, कबज यानि नाभी के सभी रोग और इस्पाइन यानि रीड के हटी के सभी रोग ठीक हो जाते हैं इस तरह लेट करके पैरों को यहां मोड़ें, यहां मोड़ें इस तरह देखिए यह धन राशन देखिए यह यह इस तरह करने से वीड की हड़ी, सरवाइकाल यह सब रोग ठीक हो जाते हैं देखिए इस तरह इस तरह को यह करने से हमारी पाचल सकती मजबूत हो जाती है खाना भहुत जल्दी पस्ता हो कि देखिए यह कितना सठरासन है देखिए ठल अचेансण करने से हमारी जो नावी यह नावी यह शार भी रोग ठीक हो जाते हैं और यहां जो फैट बढ़ जाता है किअ मुटापा अबढ जाता है चर्वी खिती हो जाती है तो धन रासन करने से ये ठीक हो जाती है और हमारी कमर रीड की हड़ी और सरवाइकल बहुत ठीक होता है तो दोस्तों हमको वियायाम बहुत जरूरी है और वियायाम के साथ साथ प्राणायाम भी करें अलोम बिलोम करें अलोम बिलोम करने से हमारी इला पिंगला नाडियां एक्तिवेट आ जाती हैं देखिए जब आप इधर से स्वास लेते हैं तो ये सूर्यस्वर है और इधर से स्वास लेते हैं तो चंद्रियस्वर है हमारे सरीर में सम होना बहुत जरूरी है तो दोस्तो एपुप्रेसर योगासन और खान पान हैं जैसे सलाद में कच्ची गाजरे खाएं चुकंदर जरूर खाएं जिससे हमोगलोगन की पूर्थी होती है पपीता भी खाएं चितना आप हम सब दवाओं पर खर्च करते हैं उससे बहुत कम खान पान पर खर्च करें जैसे सूरज की किरणों में बैठें अभी हम तो हमारी विटामिन D मिल रही है दोस्तो सुई भी साथ नहीं जाती इसलिए पहला सुख निरोगी काया हमारे रिशी मुनी दादी बावा प्रकृती की गोद में रहते थे और मस्त रह रहती है छड़ प्रतिछण बदलाव हो रहा है तो हमको अपने में बदलाव लाना चाहिए तो मैं जैपाज सिंग आ रही है एकुप्रेसर एवं प्राकृतिक चिकिस्सक मेरा मुवाइल नम्मर अठानवे सत्तानवे पैंतीस त्रासी जीरो चार जैहन जै भारत